और कोटा में सुल्तानपुर थाना पुलिस ने युवती से दुष्कर्म करने के आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी मोहिउद्दीन इटावा रोड सुल्तानपुर का रहने वाला है और पानी सप्लाई का काम किया करता था। पहले वो प्राइवेट स्कूल चलाता था और उस दौरान युवती उसके संपर्क में आई थी। उसने युवती का अश्लील वीडियो बना रखा था, जिसे वायरल करने की धमकी दी जाती थी। युवती की शिकायत पर पुलिस ने आरोपी को पकड़ लिया है और आरोपी शादीशुदा बताया जा रहा है। साथ ही उसके दो बच्चे भी हैं। पुलिस ने आगे बताया कि पीड़िता की शिकायत पर यह काम किया गया है और इसी के साथ ही अब 2015 और 16 में आरोपी उसके संपर्क में आया था, जिसके बाद आरोपी ने अश्लील वीडियो बनाया। पिछले पांच साल से दुष्कर्म कर रहा था। साथ ही उसने बातचीत भी बीच-बीच में उसकी बंद हो जाती थी, जिसके बाद से ही आरोपी अश्लील वीडियो वायरल करने की धमकी देने लगता था। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर उसका मोबाइल जब्त कर लिया है, जिसको एफएसएल जांच के लिए भेजा जाएगा। आरोपी को शुक्रवार को कोर्ट में पेश किया गया है और साथ ही बता दें, कोर्ट ने दो दिन की रिमांड पर भेजने के आदेश दिए हैं। और हाल ही में चंबल नदी में आई बाढ़ के बाद नदी से अब मगरमच्छों का गांव में आना भी शुरू हो गया है। नदी का पानी उतरने के बाद मगरमच्छ आबादी क्षेत्र में आकर घरों में घुस रहे हैं। राजाखेड़ा क्षेत्र के महतपुरा गांव के एक घर में शनिवार दोपहर मगरमच्छ को देखा गया। बाढ़ का पानी उतरने के बाद जब श्री कृष्ण शर्मा ने पहली बार भूसे के कमरे को खोला तो उसमें एक मगरमच्छ बैठा हुआ देखा। फिलहाल मगरमच्छ कमरे के बाहर पानी के गड्ढे में है और लोगों ने भार वन विभाग की टीम को सूचना दी है और मगरमच्छ को रेस्क्यू कर उसे चंबल नदी में छोड़ दिया गया है। बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहां अलवर जिले में रामगढ़ के अलवाड़ा के पास चौमा गांव की महिलाओं ने पानी की समस्या को लेकर शुक्रवार सुबह सरपंच के घर के बाहर घेराव कर लिया। पहले पंचायत भवन पर ताला जुड़ा और इसी के बाद सरपंच के घर के बाहर मटके फोड़े गए। चेताया गया जब तक पानी नहीं मिलेगा तब तक पंचायत भवन का ताला नहीं खोला जाएगा। यही नहीं, इतना भी जताया गया कि अब सरपंच के मामले में खुलकर विरोध भी करने लगेंगे। एक महीने से पानी की टंकी खाली है और ऐसे में मोटर भी खराब है। जिनके घरों में मोटर है वो भी पानी नहीं भरने दे रहे। ऐसे में हमारी बहन बेटियां कहां जाएं? इसी के साथ ही काफी दिनों की मशक्कत के बाद भी समस्या का समाधान नहीं हो सका है, जिसको लेकर मजबूरी में महिलाओं को तीन किलोमीटर दूर से खेतों के बोरवेल से पानी लाना पड़ता है।
और लग्जरी गाड़ी की कीमत में दो घोड़े खरीदवाकर ठगी करने वाले गिरोह का एक दलाल पुलिस के हत्थे चढ़ा है। पुलिस ने आरोपी भटिंडा जिले में गांव बहमन और कौर सिंह वाला निवासी बहादुर सिंह पुत्र जरनैल सिंह के कब्जे से ठगी के सात लाख बावन सौ रुपए गिरफ्तार कर लिए हैं और इसी के साथ ही घोड़ी खरीदने के लिए निशान सिंह के पास आए थे और इसी के बाद घोड़ी को 20 लाख में बिकवाने का झांसा दिया, जबकि घोड़ी की कीमत पांच से छह लाख की थी। इसके बाद निशान सिंह ने घोड़ी तो नहीं बिकवाई, लेकिन उसे झांसे में रखकर फरीदकोट जिले से एक घोड़ा और एक गाड़ी 26 लाख में खरीदवा दिए। निशान सिंह को यह कहा गया कि फरीदकोट से खरीदा गया काला घोड़ा 44 लाख रुपए में चंडीगढ़ की एक पार्टी को बेच देंगे। इस दौरान आरोपी ने चंडीगढ़ की किसी पार्टी से बातचीत का नाटक भी किया और एक बार 26 लाख के घोड़े और घोड़ी खरीदवाने के बाद आरोपी ने इन्हें बिकवाने की बात ही नहीं की। इसके बाद पीड़ित को समझ में आया कि सभी लोग आपस में मिले हुए हैं और इन लोगों के खिलाफ धोखाधड़ी का मामला दर्ज कराया गया।